हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर नए वीडियो के साथ मैं हाजिर हूँ राकेश सन। हमने कल Tense पर बात की थी, Tense के प्रेजेंट इंडेफिनिट पर हमने चर्चा की थी। आज हम अगले Tense Present Continuous पर चर्चा करेंगे, लेकिन उसके पहले हम कल के कार्य को रिवाइज करते हैं। सबसे पहले कल हमने देखा था Tense, Tense की definition. Tense is a verb form which telling the time of the action. काल क्रिया के रूप द्वारा किसी भी कार्य या क्रिया के होने के समय को प्रदर्शित करता है। इसके टाइप्स ऑफ टेंसेज हमने देखे थे, present tense, past tense, future tense, वर्तमान, भूतकाल और भविष्यकाल। और इसका क्लासिफिकेशन हमने देखा था चार ढंग से किया जाता है तीनों का, जो बारह हो जाता है, जिसका present indefinite, present continuous, present perfect, present perfect continuous, past indefinite, past continuous, past perfect, past perfect continuous और future indefinite, future continuous, future perfect और फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूस। इस तरह से यह बारह प्रकार से प्रयोग किया जाता है। फिर हमने इसका Present Indefinite Tense देखा था कल, जिसे वर्तमान काल कहते हैं हिंदी में, जिसमें वर्तमान की घटनाओं का जिक्र होता है। इसे Simple Present Tense के नाम से भी जाना जाता है, प्रेजेंट इंडेफिनिट या प्रेजेंट Simple Present. इसका स्ट्रक्चर कल हमने देखा था, सब्जेक्ट प्लस वर्ब का first form plus S A S plus object, जिसके उदाहरण हमने देखे थे कल। उसमें से कुछ एक उदाहरण ये हैं। आई ड्रिंक हॉट वाटर, मैं गर्म पानी पीता हूँ। You play cricket, तुम क्रिकेट खेलते हो। We learn English, हम अंग्रेजी सीखते हैं। They go to school, way school जाते हैं। जिसमें हमने कल ध्यान दिया था कि जब कर्ता जो एक वचन होगा, सिंगुलर होगा, यानी कार्य करने वाला एक होगा, तब हमें वर्ब को भी सिंगुलर फॉर्म में बदलना होता है एस आई एस लगाकर। सामान्यतः वर्ब बहुवचन में होती है। जैसे ही ड्रिंक्स हॉट वाटर, वह गर्म पानी पीता है। यदि हम इसी वाक्य को आई ड्रिंक हॉट वाटर कहते तो उसमें हम वर्ब में एस नहीं लगाते, या आई गो टू स्कूल। लेकिन जब ही गो टू स्कूल होता तो गो का गोज करना आवश्यक होता है, इसमें एस या ई एस लगाकर हमें वर्ब को सिंगुलर करना होता है। इसी तरह से दूसरा एग्जाम्पल है she learns English. I learn English होता या we learn English होता, they learn English होता, लेकिन सिंगुलर सी है, वह एक लड़की है, तो इसके लिए सी लर्न्स इंग्लिश होगा। तो हमें कल हमने क्या ध्यान रखा था कि जब प्लूरल होगा सब्जेक्ट कार्य करने वाला तो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म रहेगा, और जब कार्य करने वाला सिंगुलर होगा, एक वचन होगा, तो ही सी एट या नेम पोस्ट वगैरह के साथ में वर्ब का फर्स्ट फॉर्म के साथ में एस आई एस लगाकर सिंगुलर फॉर्म बनाना होता है। जिसके हमने निगेटिव भी देखे थे कल, उसमें से एक, एक दो एग्जाम्पल यहाँ पे हैं, जिसमें हमें do not या डज not का प्रयोग करना होता है यदि हमारा वर्ब फर्स्ट फॉर्म में है, यानी सिंगुलर ना होकर प्लूरल में है, सब्जेक्ट बहुवचन में है, तो उसमें वर्ब में एस होगा ही नहीं, उसमें हमें do not लगाना होता है। और जिसमें वर्ब में एस या ई एस लगा होगा उसमें हमें डज not लगाना होता है। जैसे we learn English, इसमें हम do not लगा के we do not learn English बनाएंगे।
कि हम अंग्रेजी नहीं सीखते हैं। और शी लर्न्स इंग्लिश, वही वाक्य है, बस इसमें सब्जेक्ट बदल गया तो इसमें वर्ब में एस लग गया है। तो इसमें वर्ब में एस होता है तो उसमें हमें डज not लगाना होता है और वर्ब का एस हटाना होता है, एस या ई एस। इसी को हमने ध्यान रखा था कल कि आई वी यू दे के साथ में डू नॉट लगाएंगे या कोई और प्लूरल सब्जेक्ट होगा जब वर्ब के साथ में तब। और जब सिंगुलर होगा सब्जेक्ट, कार्य करने वाला सिंगुलर होगा, ही सी इट या नेम के साथ में हमें डज नॉट लगाना है। फिर हमने इंटरागेटिव भी देखे थे जिसमें डू या डज को आगे लगाते हैं। इसमें भी यही होता है, जिसमें सिंगुलर होगा उसमें डज लगेगा आगे, और जिसमें प्लूरल होगा या आई के साथ में आगे डू लगता है। आई ड्रिंक हॉट वाटर का हो जाएगा I do do I drink hot water, और ही ड्रिंक्स हॉट वाटर का हो जाएगा does he drink hot water. इस तरह से डू का प्रयोग करते हैं हम आई वी यू दे के साथ में या कोई और प्लूरल सब्जेक्ट के साथ में। इसके अलावा डज का उपयोग किया जाता है ही सी इट या नेम या पोस्ट आदि के साथ में जब सिंगुलर सब्जेक्ट होता है तो इंट्रागेटिव बनाने के लिए डज लगाना होता है, प्लूरल के साथ में डू लगाते हैं। फिर उसके बाद मैंने कल आपको होमवर्क में फिफ्टीन सेंटेंसेस दिए थे, पंद्रह वाक्य दिए थे जिनका नेगेटिव इंट्रागेटिव बनाना था। होप उन्होंने आप, आप सभी ने उस पर काम किया होगा। उनके आंसर्स आप मिला सकते हैं, यहाँ पर हैं। सबसे पहला हमने वाक्य दिया था the teacher writes a letter, शिक्षक एक पत्र लिखता है। तो इसका नेगेटिव बनता है the teacher does not write a letter. Interrogative बनता है does the teacher write a letter, और इंट्रागेटिव नेगेटिव बनता है does the teacher not write a letter. Second जो सेंटेंस था वह था आई डू इट, मैं यह करता हूँ। इसका नेगेटिव बनेगा I do not do it, और इंट्रागेटिव बनेगा do I do it. Interrogative के साथ साथ नेगेटिव अगर हम बनाते हैं तो बनेगा do I not do it. अगला थर्ड था ही नोज मी, वह मुझे जानता है। इसका नेगेटिव बनेगा he does not know me, S हट जाएगा वर्ब में से और डज लग जाएगा, does not. He does not know me. Interrogative बनेगा does he know me. Interrogative के साथ साथ नेगेटिव बनेगा does he not know me. Fourth, Radha teaches Hindi, दिया था मैंने कल। उसका नेगेटिव बनेगा Radha does not teach Hindi. Interrogative बनेगा does Radha teach Hindi, and interrogative plus negative बनेगा does Radha not teach Hindi. Fifth मैंने दिया था वी कलेक्ट बुक्स, जिसका आंसर बनेगा निगेटिव में we do not collect books. Interrogative में बनेगा डू वी कलेक्ट बुक्स, और इंट्रागेटिव के साथ साथ निगेटिव बनेगा do we not collect books. Next, Kabir gets salary, Kabir तनख्वाह पाता है। इसका निगेटिव बनेगा Kabir does not get salary. Interrogative बनेगा डज कबीर गेट सैलरी, और इंट्रागेटिव के साथ साथ निगेटिव बनेगा does Kabir not get salary. Next मैंने दिया था दे प्ले हॉकी, जिसका निगेटिव बनेगा they do not play hockey.
और इंट्रागेटिव बनेगा do they play hockey. Interrogative के साथ साथ जब हम नेगेटिव बनाएंगे तो बनेगा do they not play hockey. Next था student makes a project. Student छात्र जो हैं वह एक प्रोजेक्ट बनाते हैं। इसका नेगेटिव बनेगा student does not make a project. छात्र, इस यहाँ पर मैंने स्टूडेंट्स नहीं लिया है, स्टूडेंट लिया है, एक छात्र, सिंगल छात्र, तो इसलिए इसमें डज not आएगा। अगर यदि इसमें स्टूडेंट्स होता, एस लगा होता, तो यह बहुवचन की तरह काम करता, तो इसमें do not लगता। यहाँ पर सिंगुलर है। Does student make a project, क्या छात्र एक प्रोजेक्ट बनाता है। Does student not make a project, क्या छात्र एक प्रोजेक्ट नहीं बनाता है। नेक्स्ट था it crawls, यह रेंगता है। इसका नेगेटिव बनेगा it does not crawl, यह नहीं रेंगता है। डज it crawl, क्या यह रेंगता है। डज it not crawl, क्या यह नहीं रेंगता है। नेक्स्ट था the earth moves round the sun, पृथ्वी सूर्य के चक्कर लगाती है। इसका नेगेटिव बनेगा the earth does not move round the sun. Interrogative बनेगा does the earth move round the sun, और इंट्रागेटिव के साथ साथ नेगेटिव बनेगा does the earth not move round the sun. Next था eleven, the people wear a mask, लोग मास्क पहनते हैं। इसका नेगेटिव बनेगा the people do not wear a mask. Interrogative बनेगा do the people wear a mask. Interrogative के साथ साथ नेगेटिव बनेगा do the people not wear a mask. Next था टीचर डज his duty, छात्र शिक्षक अपना दायित्व निभाता है, अपना ड्यूटी करता है। Teacher does not do his duty, इसका नेगेटिव बनेगा, चूँकि इसमें डज जो आया है वह क्रिया के रूप में आया है, डू में सिंगुलर बनाया गया है ई एस लगाकर, तो इसके लिए इसमें डज not तो लगाना ही है नेगेटिव के साथ साथ, लेकिन डज का डू बना देना है, क्रिया का फर्स्ट फॉर्म कर देना है। तो teacher does not do his duty. Interrogative बनेगा does the teacher do his duty, क्या शिक्षक अपना दायित्व निभाता है। और इंट्रागेटिव के साथ साथ नेगेटिव बनेगा does the teacher not do his duty. Next था thirteen, she puts some ink in her pen, वह कुछ स्याही अपने पेन में डालती है। She does not put some ink in her pen, negative बनेगा और इंट्रागेटिव बनेगा does she put some ink in her pen, और इंट्रागेटिव के साथ साथ नेगेटिव बनेगा does she not put some ink in her pen. Fourteen था somebody cleans the room every day, कोई कमरे को प्रतिदिन साफ करता है, रोज़ साफ करता है। इसका नेगेटिव बनेगा somebody does not clean the room every day. Interrogative बनेगा does somebody clean the room every day, और इंट्रागेटिव के साथ साथ नेगेटिव बनेगा does somebody not clean the room every day.
और लास्ट था Ritu draws a beautiful sketch, Ritu एक सुंदर स्केच बनाती है, डिजाइन करती है, खींचती है। इसका नेगेटिव बनेगा Ritu does not draw a beautiful sketch और इंट्रागेटिव बनेगा does Ritu draw a beautiful sketch और इंट्रागेटिव के साथ साथ नेगेटिव बनेगा does Ritu not draw a beautiful sketch. Thank you so much. ये था कल तक का होमवर्क जो हमने दिया था। अब आज की बात करते हैं। हो सकता है कि आपको लंबा लगे वीडियो, लेकिन कल का रिवाइज करना भी ज़रूरी था। आज हम बात करेंगे Present Continuous Tense की, जिसका स्ट्रक्चर है subject plus is am are plus verb का फर्स्ट फॉर्म प्लस वर्ब में हम I N G जोड़ते हैं प्लस ऑब्जेक्ट। एग्जाम्पल देखते हैं। I am drinking hot water, मैं गर्म पानी पी रहा हूँ। एक्चुअल Present Continuous का मतलब ये होता है कि जो वाक्य जो वाक्य ऐसे होते हैं जिनमें हम यह बताते हैं कि हम यह काम कर रहे हैं, यानी अभी यह काम जारी है, ऐसे वाक्यों को हम Present Continuous Tense में रखते हैं। तो इसमें वर्ब में I N G रहता है और एक हेल्पिंग वर्ब भी रहती है इज एम आर में से कोई एक। दूसरा वाक्य है यू आर प्लेइंग क्रिकेट, तुम क्रिकेट खेल रहे हो। थर्ड है वी आर लर्निंग इंग्लिश, हम अंग्रेजी सीख रहे हैं। तो इसमें क्या है, सब्जेक्ट के बाद में इज एम आर में से कोई एक रहेगा हेल्पिंग वर्ब्स और वर्ब में I N G रहेगी। इसके बाद अगला एग्जाम्पल है they are going to school, way school जा रहे हैं। अब यहाँ पर क्या ध्यान रखना है, सहायक क्रिया जो होगी इज एम आर में से वह सब्जेक्ट के अनुसार प्रयुक्त की जाती है। यदि सब्जेक्ट एक वचन होगा, सिंगुलर होगा, तो उसके साथ में इज आएगा। यदि बहुवचन होगा तो उसके साथ आर आएगा। यदि आई होगा तो उसके साथ हमेशा एम आता है, क्योंकि एम का मतलब होता है हूँ, जैसे मैं जा रहा हूँ, आई का मतलब होता है मैं, तो आई के साथ हूँ आएगा, एम आएगा। प्लूरल सब्जेक्ट जो होंगे इसमें बाय मिस्टेक इसमें प्लूरल नीचे होना था जो कि ऊपर लिख गया है मुझसे गलती से, आप एडिट करने में अभी टाइम जाएगा तो आप इसको थोड़ा सा माइंड मत कीजिएगा। ही सी इट या नेम या पोस्ट जब कोई एक वचन होगा तो उसके साथ में इज आएगा, और जब वी यू दे होंगे, बहुवचन होगा, कार्य करने वाले बहुत होंगे, एक से अधिक होंगे, तो उसके साथ में आर आएगा, है ना। तो इसके एग्जाम्पल देखते हैं। सबसे पहले I am playing chess, मैं शतरंज खेल रहा हूँ। लेकिन अगर ही होगा वह, तो ही इज़ प्लेइंग चेस हो जाएगा, वह शतरंज खेल रहा है। शी इज़ प्लेइंग चेस हो जाएगा, वह शतरंज खेल रही है। ही सी इट या कोई नेम के साथ में इज आएगा, तो Arjun is playing chess, student is playing chess, We are playing chess, लेकिन जब एक से अधिक हो गए वी यानी हम, तो इसके साथ में आर आ गया है। You are playing chess, you के साथ भी आर आता है, क्योंकि यू यानी तुम, चाहे एक हो चाहे एक से अधिक हो, उसके लिए आर ही आता है, यू ही लगता है, तो यू के साथ में आर ही आता है। They are playing chess, वह शतरंज खेल रहे हैं। स्टूडेंट्स आर प्लेइंग चेस, जब ऊपर हमने स्टूडेंट इज प्लेइंग चेस की बात की थी तब वहाँ पर एक छात्र की बात की थी, यहाँ पर स्टूडेंट्स यानी बहुत सारे छात्र, एक से अधिक छात्र, तो यहाँ पर आर आया है, इसमें स्टूडेंट के साथ में एस लग गया है, तो छात्र शतरंज खेल रहे हैं। अब इसके अगर हमें नेगेटिव बनाने को आते हैं तो जिस भी तरह, जिस भी वाक्य, जो भी वाक्य हमें बनाने को आएगा उसमें हेल्पिंग वर्ब ऑलरेडी लगी ही होगी, बस हमें नाट लगाना हो हेल्पिंग वर्ब के बाद में। जैसे मैंने इसमें ब्लू कलर में नाट दिखाया हुआ है, हर एक वाक्य में नेगेटिव बनाने के लिए सिर्फ नाट ही लगाना होगा। जैसे I am playing chess, तो इसका हो जाएगा I am not playing chess. He is playing chess, वह शतरंज खेल रहा है, तो इसका हो जाएगा he is not playing chess. She is playing chess, she is not playing chess. Arjun is playing chess, Arjun is not playing chess. Student is playing chess, student is not playing chess. We are playing chess, we are not playing chess. You are playing chess, you are not playing chess. They are playing chess, they are not playing chess. और students are playing chess, students are not playing chess, छात्र शतरंज नहीं खेल रहे हैं। होप आपको आ, समझ में आया होगा और आपकी क्वेरीज का स्वागत रहेगा। अब बात करते हैं इंट्रागेटिव बनाने की। अभी हमने नेगेटिव बनाने के लिए क्या ध्यान रखा है कि इसमें हमें नाट लगाना है हेल्पिंग वर्ब के तुरंत बाद, ही, सी, इट या जो भी होगा सब्जेक्ट, उसके बाद में जो भी हेल्पिंग वर्ब आएगी इज एम आर में से, उसके तुरंत बाद हमें नाट बस लगा देना है और बाकी पूरा वाक्य जो का तो रहेगा नेगेटिव बन जाएगा। इंट्रागेटिव बनाने के लिए हमें उसी इज एम आर को जो भी हेल्पिंग वर्ब उस वाक्य में है उसको उठा के आगे रखना है और पीछे क्वेश्चन मार्क लगाना है। जैसे I am playing chess, यदि इसी वाक्य का हमें इंट्रागेटिव बनाना है तो हम एम को आगे कर देंगे तो हो जाएगा एम आई प्लेइंग चेस और पीछे क्वेश्चन मार्क लगा देंगे, प्रश्न बन जाएगा वाक्य का, है ना। तो हम बातचीत में पूछ सकते हैं आर यू गोइंग मार्केट, क्या तुम बाजार जा रहे हो, इस तरह से। और वाक्य देखते हैं, ही इज़ प्लेइंग चेस, वह शतरंज खेल रहा है, तो इसका बन जाएगा इज ही प्लेइंग चेस, क्या वह शतरंज खेल रहा है। शी इज प्लेइंग चेस, क्या वह वह शतरंज खेल रही है, इसका बनाएंगे तो बनेगा is she playing chess. Arjun is playing chess, Arjun chess खेल रहा है, तो is Arjun playing chess. Student is playing chess, तो इसका हो जाएगा is student playing chess. We are playing chess, इसका हो जाएगा are we playing chess. You are playing chess, are you playing chess. They are playing chess, Are they playing chess, students are playing chess, are student playing chess और क्वेश्चन मार्क। तो हमें इंट्रागेटिव बनाते समय क्या ध्यान रखना है, एक तो उसकी हेल्पिंग वर्ब को आगे कर देना है और आगे होने की वजह से उसका पहला लेटर जो होगा वह कैपिटल में लिखा जाएगा और सब्जेक्ट पीछे आ जाएगा तो उसका पहला लेटर जो है वह छोटा हो जाएगा। लेकिन यदि नाम होगा या किसी शहर का नाम होगा तो कुछ ऐसे शब्द होते हैं जो कि बड़े में ही उसका पहला लेटर लिखा जाता है। जैसे अर्जुन जब पीछे जाएगा, अर्जुन इज प्लेइंग चेस का, तो इसके बाद में इसका आई तो बड़ा होगा ही, अर्जुन का ए भी बड़ा ही रहेगा, है ना, और पीछे क्वेश्चन मार्क लगता है। इसके लिए आज मैंने ज़्यादा एग्जाम्पल नहीं रखे हैं ताकि आपका टाइम ख़राब ना हो। इसके लिए आपको दो दो उदाहरण से मैंने समझाने की कोशिश की है। यदि वाक्य पहले से ही नेगेटिव बना के दिया जाए आपको, तो उसमें आपको हेल्पिंग वर्ब को आगे कर देना है, पीछे क्वेश्चन मार्क क्वेश्चन मार्क लगा देना है, तो आपका इंट्रागेटिव के साथ साथ नेगेटिव ही बन जाएगा। नेगेटिव ऑलरेडी बना के जैसे पहले उदाहरण में है I am not playing chess, मैं शतरंज नहीं खेल रहा हूँ, तो इसका एम उठ के आगे चला गया है और पीछे क्वेश्चन मार्क लग गया, नॉट जहाँ था वहीं का वहीं है, तो ये इंट्रागेटिव के साथ साथ नेगेटिव है। यानी वाक्य जैसा भी आपको आएगा उसमें अगर आपको इंट्रागेटिव बनाना है तो एम को उठा के आगे कर दिया, उसकी हेल्पिंग वर्ब को उठा के आगे कर दिया और पीछे क्वेश्चन मार्क लगा दिया। यदि उस वाक्य में नॉट पहले से लगा है तो लगा ही रहेगा, है ना, इस तरह से बन जाएगा। और यदि आपको इंट्रागेटिव बना के ही देते हैं वाक्य और उसका निगेटिव बनाने को कहते हैं तो आपको इज ही प्लेइंग चेस में नॉट और लगा देना, वह लगेगा सब्जेक्ट के तुरंत बाद में, is he not playing chess. तो इस तरह से आप नेगेटिव इंट्रागेटिव साथ साथ भी बना सकते हैं। तो अब बात करते हैं आज के होमवर्क की। आज आपको होमवर्क जो करना है उसका एक एग्जाम्पल मैंने बना के दिया हुआ है। इसको नेगेटिव, इंट्रागेटिव और इंट्रागेटिव के साथ साथ नेगेटिव, तीन तरह के वाक्य आपको एक वाक्य के बनाने हैं। जिसमें पहला है Mister Arjun is teaching, Mister Ajay is teaching students. Ajay, श्रीमान अजय छात्रों को पढ़ा रहे हैं। इसका नेगेटिव बनेगा Mister Ajay is not teaching students. Interrogative बनेगा is Mister Ajay is teaching student और इंट्रागेटिव के साथ साथ नेगेटिव बनेगा is Mister Ajay not teaching students. तो ये तो मैंने पहला बना के दिया था। अब आपके लिए पंद्रह वाक्य मैंने दिए हुए हैं कल की तरह। मुझे उम्मीद है आप लोग इस पर काम करेंगे। अब आपका वीडियो चूँकि ज़्यादा बड़ा ना बने इसलिए मैं इनको पढ़ के नहीं सुनाता हूँ। आप वीडियो को पुश करके इनको अच्छे से कॉपी में लिख सकते हैं। इसकी हिंदी भी मैंने दी हुई है नीचे और वाक्य भी आज की परिस्थितियों पर, जिस तरह से लॉकडाउन की जो स्थितियां हैं उसी पर मैंने बनाए हुए हैं ये सारे वाक्य। तो आपको थोड़े रिलेवेंट लगेंगे, थोड़े आपको आज की परिस्थितियों से संबंधित लगेंगे। तो आप इनको अपने कापियों में लिख लें और फिर इस पर वर्क करें।
एक एक वाक्य को मैं थोड़ा जल्दी जल्दी पढ़ दूंगा। अभी पहले आप इसको एक बार देख लें। टोटल पंद्रह वाक्य हैं और लास्ट में मैंने अपना संपर्क भी दिया हुआ है, आप चाहें तो कोई भी क्वेरी हो तो मुझसे पूछ सकते हैं। अब मैं एक एक बार इनको पढ़ ही देता हूँ ताकि ऐसा ना हो कि आपको लिखने में दिक्कत हो। पहला है I am writing a new book, मैं एक नई किताब लिख रहा हूँ। दूसरा है she is making a beautiful doll, वह एक सुंदर गुड़िया बना रही है। तीसरा है children are playing kites in these lockdown days, बच्चे आज के लॉकडाउन की परिस्थितियों में दिनों में पतंग उड़ा रहे हैं। He is killing a snake, वह एक सांप मार रहा है। We are spending much time on social media nowadays, हम आजकल अधिकतर समय सोशल मीडिया पर बिता रहे हैं। My mother is buying mangoes, मेरी माँ आम खरीद रही है। Mister Arjun is searching old melodious songs in his computer, श्रीमान अर्जुन अपने कंप्यूटर में पुराने मधुर गाने तलाश रहे हैं। और सेवेंथ है Aman is cooking tasty meal today, Aman आज लजीज खाना पका रहा है। आठवां है visitors are passing their days at hotels, आगंतुक अपने दिन होटलों में काट रहे हैं। You are going to play a match today, तुम आज एक मैच खेलने जा रहे हो। Friends are chatting on WhatsApp all the day, दोस्त पूरा दिन व्हाट्सएप पर बातचीत करके बता रहे हैं, कर रहे हैं। My friend is working in Mumbai for a national news channel, मेरा दोस्त राष्ट्रीय समाचार चैनल में मुंबई में कार्य कर रही है। मेरी जो एक दोस्त है वह वहाँ पे काम कर रही है। Some people are helping to poor, कुछ लोग गरीबों की मदद कर रहे हैं। Megha is writing her autobiography, Megha अपनी आत्मकथा लिख रही है। Police is catching the people on road and warning them to stay home, police सड़क पर लोगों को पकड़कर घर पर रहने की चेतावनी दे रही है। और last, many doctors, health workers and reporters are infecting with corona in India, Bharat में बहुत से डॉक्टर, स्वास्थ्यकर्मी और पत्रकार कोरोना से संक्रमित हो रहे हैं। तो उम्मीद है इन सभी वाक्यों पर आप नेगेटिव इंटरगेटिव बना के मुझे बहुत जल्द भेजेंगे और इस लॉकडाउन में स्वस्थ रहेंगे, अपना ख्याल रखेंगे, अपने परिवार का ख्याल रखेंगे और बाहर कभी भी जाएंगे तो मास्क का इस्तेमाल करेंगे, अपने हाथों को सैनिटाइज करते रहेंगे, उनको समय समय पर धोते रहेंगे और इस कोरोना की लड़ाई से देश को जिता कर रहेंगे। Thank you so much.